अप्रकार का होता है कि एक वर्ग खुश होता है दूसरा वर्ग निराश होता है लेकिन ये कमाल का बजट इजाद किया गया जिसमें लगभग इस देश का हर वर्ग निराश हुआ है मात्र दो विक्तियों को छोड़के नितीश कुमार और चंदर बाबुनेड मैं पूछना चाहता हूं कि वो राज्ये जिन्हों ने अभूतपूर समर्थन भाजपा को दिया, अपने राज्यों की लगबख सारी सीटे दे दी, जैसे कि दिल्ली है, गुजरात है, उडीसा है, हिमाचल प्रदेश है, जारखन, छतिसगड है, मध्य प्रदेश है, इन राज्यों को क्या से चल पा रही है, जैसे कि बिहार और आंधरा, उनको सब कुछ लटा दिया गया, तो इससे तो यही सार मिलता है, कि जो राज्ये भाजपा को कम वोट देता है, उसो जादा दिया जाएगा, तो आगे के लिए सीख ले लीजी, और दूसरी चीज, जहां तक एक आम नागरि की बात है, इसमें कोई दोराई नहीं है, आपका economic survey भी, CMI की report भी, और जितने भी ये agencies हैं, इनकी जो भी सालाना reports आती है, साफ बताती है, कि इस देश में आए तो बढ़ने रही, लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है, अगर आए महंगाई के अनुसार नहीं बढ़ेगी, तो इस देश का हर नागरिक एक माईने से गरीब होता जा रहा है, और उसके उपर निवेश करने वाली जो एक बहुत बड़ी तादात थी इस देश में, उसको लाचारी के कागार पे लाकर सरकार ने खड़ा करती है, जिसमें सबसे बड़ा, मैं कहूंगा, body blow इस देश के investors को दिया गया है, वो है indexation की, जो लाब आपको दिया जाता था, वो आपसे छेन लिया, indexation छेनना, investors पे tax लगाना नहीं, investors को penalize करने जैसा है, आप indexation remove करके, एक माईने में inflation पे भी tax ले रहे हैं, यानि कि आज तक आप खाने की कोई वस्तु खरीदें, कोई सुवधा खरीद या income कमाएं, उस पे तो tax देते थे, अब आप महंगाई जो inflation बढ़ रही है, उस पर भी tax दे रहे हैं, क्यूंकि आपसे indexation की जो एक, एक, एक लाब आपको दिया गया था, वो आपसे सरकार ने चीन लिया है, तो कुल मिला कर, इस budget ने लगभग हर तपके को नराज किया है, दिली के हिस्से में क्या है, दिली के हिस्से में खास तोर पे, दिली वो राज्ये जो share in central taxes में लाखो करोड़ों रुपे केंदर सरकार की एक हजाने में जमा कराता है, दिली वाले जमा कराते हैं, उनका share in central taxes जो उने मिलना चाहिए, उसके लिए कुछ भी नहीं मिला, वो 20 स से जितनी राशी मिलती थी, करीब साड़े 300-400 करोड़ मिलती है, बस उतनी ही मिलती है, एक फूटी कोड़ी का भी जाफा उसमें नहीं किया गया, और एक प्रकार से पक्षपात तमाम राज्यों में किया गया है, दुर्भाग्यपून है, और मुझे लगता है कि शायद ही क कोई ऐसा बजट होगा इस देश की इतिहास में, जिसने लगभग सब को निराश किया हूँ, और यहां तक कि अगर आप भारती जंता पार्टी की समर्थकों से बात करें, इंटरनेट पे देखें हैं, इंटरनेट के इलावा भी सड़क चलते भाजपा के समर्थकों से बात करें, वो सब भी इस बजट से निराश होए हैं, मुझे लगता है कि कुछ जो पीनलाइजिंग प्रोविजन से बजट के माध्यम से लाए गए हैं, जिस प्रकार से इंडेक्सेशन समाप्त किया गया है, क्यापिटल गेंस पे टाक्स बढ़ाए गए हैं, इट्सेक्टरा, प्रकार का होता है कि एक वर्ग खुश होता है, दूसरा वर्ग निराश होता है, लेकिन ये कमाल का बजट इजाद किया गया है, जिसमें लगभग इस देश का हर वर्ग निराश हुआ है, मातर दो विक्तियों को छोड़के, नितीश कुमार और चंदरबाबुनेट, मैं प पारखन, 36 गड़ है, मध्य प्रदेश है, इन राज्यों को क्या मिला इस बजट में, राज्यों को कुछ नहीं मिला, और जिन राज्यों ने भाजपा को इतना समर्थन नहीं दिया, या जिन राज्यों के समर्थन से सरकार मुश्किल से चल पा रही है, जैसे कि बिहार और उनको सब कुछ लटा दिया गया, तो इससे तो यही सार मिलता है, कि जो राज्यों भाजपा को कम वोट देता है, उस जादा दिया जाएगा, तो आगे के लिए सीख ले लीजी, और दूसरी चीज, जहां तक एक आम नागरिक की बात है, इसमें कोई दोराई नहीं है, आप महंगाई बढ़ती जा रही है, अगर आए महंगाई के अनुसार नहीं बढ़ेगी, तो इस देश का हर नागरिक एक माईने से गरीब होता जा रहा है, और उसके उपर निवेश करने वाली जो एक बहुत बड़ी तादात थी इस देश में, उसको लाचारी के कागार पे ला कर सरकार ने खड़ा करती है, जिसमें सबसे बड़ा मैं कहूंगा बॉडी ब्लो इस देश के इंवेस्टर्स को दिया गया है, वो है इंडेक्सेशन की, जो लाब आपको दिया जाता था, वो आपसे छेन लिया, इंडेक्सेशन छेनना, इंवेस्टर्स पे टैक्स लगाना नहीं इंवेस्टर्स को पीनलाइज करने जैसा है, आप इंडेक्सेशन रिमूव करके एक माइने में इंफलेशन पे भी टैक्स ले रहे हैं, यानि कि आज तक आप खाने की कोई वस्तु खरीदें, कोई सुवधा खरीदें, या इंकम कमाएं, उस पे तो टैक्स देते थे, अब आप महंगाई जो इंफलेशन बढ़ रही है, उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, क्योंकि आपसे इंडेक्सेशन की जो एक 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 लाब आपको दिया गया था, वो आपसे सरकार ने चीन लिया है, तो कुल मिलाकर इस बजट ने लगभग हर तपके को नराज किया है, दिल जमा कराते हैं, उनका शेर इन सेंटरल टैक्स जो उने मिलना चाहिए, उसके लिए कुछ भी नहीं मिला, वो 20 साल से जितनी राशी मिलती थी, करीब साड़े 300-400 करोड मिलती है, बस उतनी ही मिलती है, एक फूटी कोडी का भी जाफा उसमें नहीं किया गया, और एक प्रकार कि अगर आप भारती जंता पार्टी की समर्थकों से बात करें, इंटरनेट पे देखें हैं, इंटरनेट के इलावा भी सड़क चलते भाजपा के समर्थकों से बात करें, वो सब भी इस बजट से निराश होए हैं, मुझे लगता है कि कुछ जो पीनलाइजिंग इजाद किया गया है, जिसमें लगभग इस देश का हर वर्ग निराश हुआ है, मातर दो व्यक्तियों को छोड़के, नितीश कुमार और चंदरबाबुनेट, मैं पूछना चाहता हूं कि वो राज्ये जिन्होंने अभूतपूर समर्थन भाजपा को दिया, अपने राज् राज्यों को क्या मिला इस बजट में, इन राज्यों को कुछ नहीं मिला, और जिन राज्यों ने भाजपा को इतना समर्थन नहीं दिया, या जिन राज्यों के समर्थन से सरकार मुश्किल से चल पा रही है, जैसे कि बिहार और आंध्रा, उनको सब कुछ लटा दिया गया तो इससे तो यही सार मिलता है कि जो राज्य भाजपा को कम वोट देता है उससे जादा दिया जाएगा तो आगे के लिए सीख ले लीजी और दूसरी चीज जहां तक एक आम नागरिक की बात है इसमें कोई दोराई नहीं है आपका एकनॉमिक सर्वे भी सीमाई की रिपोर्ट भी और जितने भी ये एजेंसीज हैं इनकी जो भी सालाना रिपोर्ट साती है साफ बताती है कि इस देश में आए तो बढ़ने रही लेकिन महंगाई बढ़ती जा रही है अगर आए महंगाई के अनुसार नहीं बढ़ेगी तो इस देश का हर नागरिक एक माईने से गरीब होता जा रहा है और उसके उपर निवेश करने वाली जो एक बहुत बड़ी तादात थी इस देश में उसको लाचारी के कागार पे लाकर सरकार ने खड़ा करती है जिसमें सबसे बड़ा मैं कहूंगा बॉडी ब्लो इस देश के इंवेस्टर्स को दिया गया है वो है इंडेक्सेशन की जो लाब आपको दिया जाता था वो आपसे छेन लिया इंडेक्सेशन छेनना इंवेस्टर्स पे टैक्स लगाना नहीं investors को penalize करने जैसा है आप indexation remove करके एक माइने में inflation पे भी tax ले रहे हैं यानि कि आज तक आप खाने की कोई वस्तु खरीदें कोई सुवधा खरीदें या income कमाएं उस पे तो tax देते थे अब आप महंगाई जो inflation बढ़ रही है उस पर भी tax दे रहे हैं क्योंकि आप से indexation की जो एक एक लाब आपको दिया गया था वो आप से सरकार ने छीन लिया है तो कुल मिला कर इस budget ने लगबग हर तपके को नराज किया है दिल्ली के हिस्से में खास तोर पे दिल्ली वो राज्जे जो share in central taxes में लाखो करोड़ों रुपे केंदर सरकार की एक हजाने में जमा कराता है दिल्ली वाले जमा कराते हैं उनका share in central taxes जो उने मिलना चाहिए उसके लिए कुछ भी नहीं मिला वो 20 साल से जितनी राशी मिलती थी करीब साड़े 300-400 करोड मिलती है बस नहीं मिलती है एक फूटी कोड़ी का भी जाफा उसमें नहीं किया गया और एक प्रकार से पक्षपात तमाम राज्यों में किया गया है दुर्भाग्यपून है और मुझे लगता है कि शायद ही कोई ऐसा बजट होगा इस देश की इतिहास में जिसने लगभग सबको निराश किया हूँ और यहां तक कि अगर आप भारती जन्ता पार्टी की समर्थकों से बात करें इंटरनेट पे देखें हैं इंटरनेट के इलावा भी सड़क चलते भाजपा के समर्थकों से बात करें वो सब भी इस बजट से निराश होए हैं मुझे लगता है कि कुछ जो पीनलाइजिंग प्रोविजन से बजट के माध्यम से लाए गए हैं जिस प्रकार से इंडेक्सेशन समाप्त किया गया है क्यापिटल गेंस पे टाक्स बढ़ाए गए हैं एक्सेश्टा